How to fix Samsung M31 Keeps Losing WiFi Connection Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में इस प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो कई बार दोस्तों क्या होता है, हम जब वाईफाई कनेक्टिविटी पर रहते हैं, ठीक है, तो अगर दोस्तों हम वाईफाई कनेक्शन यूज़ कर रहे हैं तो वाईफाई डिसकनेक्ट नहीं होना चाहिए बीच बीच में। तो अगर ऐसा होता है तो आपका जो भी आप काम करें या फिर गेम प्ले करें तो वो दोस्तों बिगड़ जाते हैं, ठीक है। कुछ डाउनलोडिंग चल रहा है तो वो पॉज हो जाते हैं। तो इस तरीके का प्रॉब्लम आते हैं अगर वाईफाई डिसकनेक्ट होते रहते हैं बार बार। तो ये दोस्तों कोई नॉर्मल प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन दोस्तों हमें इसको फिक्स करना होगा। कैसे फिक्स करना है मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा, आपको वही सॉल्यूशन फॉलो करना है एंड then solve हो जाएगा प्रॉब्लम, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो यहाँ पर दोस्तों शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। आप जिस भी डिवाइस से हॉटस्पॉट ले रहा है, ठीक है, उस डिवाइस में चेक कीजिए हॉटस्पॉट लिमिट लगा हुआ है या नहीं है, इंटरनेट कनेक्टिविटी ऑन है या नहीं है, वो चेक करें। साथ ही साथ उसका सॉफ्टवेयर अपडेट होना चाहिए, ठीक है, और मोबाइल को रिस्टार्ट करके आप रिकनेक्ट करके देख सकते हैं। बस इतना कर लेना है। अगर हो जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर अभी भी दोस्तों प्रॉब्लम है तो आपको अपने डिवाइस में प्रॉब्लम फिक्स करना होगा। क्या करना है, सबसे पहले रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट से फिक्स हो जाता है तो ठीक है, अगर रिस्टार्ट से नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्व तो जाइए दोस्तों कनेक्शन पे और वाईफाई को ऑफ़ कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों वाईफाई को ऑफ़ कर दीजिए और साथ ही साथ इसका सेटिंग्स यहाँ पे मिलेगा, एडवांस सेटिंग्स। तो आप दोस्तों यहाँ पे एक बार वाईफाई को दोबारा से ऑन कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि हमें सेटिंग्स करना है। तो ये गया दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं स्विच टू मोबाइल डेटा का जो ऑप्शन है उसको बंद कर दीजिएगा, ठीक है। Detected suspicious network, get notify when suspicious activity is detected on the current WiFi. तो आप दोस्तों इसको ऑन करके यूज़ कीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों आपका जो हॉटस्पॉट है वो होना चाहिए इतना में 2.0 या फिर 5। तो यहाँ पे दोस्तों इसको ऑन करके ही रख दीजिए, ठीक है, कोई दिक्कतें आपको नहीं होगा। और उसके बाद दोस्तों अभी भी आपको जो है प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन फॉलो कर ले, लेकिन उससे पहले दोस्तों आप एक बार इसको ट्राई करके ज़रूर देखना, ठीक है। ये सेटिंग सब करने के बाद दोस्तों आप एक बार दोबारा से रिकनेक्ट करके देखिए, सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर फिर भी प्रॉब्लम आते है तो जनरल मैनेजमेंट को सेलेक्ट कीजिए, रीसेट पर जाइए और उसके बाद रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करके रीसेट सेटिंग पर दबाइए और मोबाइल पासवर्ड देके रीसेट कर दीजिए अपने नेटवर्क्स को, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों दोबारा से आप रिकनेक्ट करके देखिए, सॉल्व हो चुका होगा आपका प्रॉब्लम। बाय एनी चांस अभी भी आपको अगर प्रॉब्लम आते हैं तो सॉफ्टवेयर अपडेट करें। सॉफ्टवेयर अपडेट करने से भी दोस्तों इस तरीके का जो प्रॉब्लम्स रहते हैं वो फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप फैक्ट्री डेटा रीसेट भी कर सकते हैं, ठीक है। सारे सॉल्यूशन कर लिया फिर भी कुछ सॉल्यूशंस नहीं हो रहा है, आपने सब कुछ ट्राई करके देखा, जो भी पॉसिबल सॉल्यूशन है सब कुछ कर लिया फिर भी नहीं हो रहा है, तो आप फैक्ट्री डेटा रीसेट के लिए जा सकते हैं और उसके बाद ही सॉल्व होगा आपका प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये सारे सॉल्यूशन आप कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों फैक्ट्री डेटा रीसेट को जल्दी मत कीजिएगा, आप धीरे से भी कर सकते हैं, ठीक है। पहले जो सॉल्यूशन बताए उसको आप दो बार या फिर ट्राई कर सकते हैं इस तरीके से, एंड देन आपका जो भी प्रॉब्लम रहता है वो फिक्स्ड हो जाएगा। और जैस, जैसे कि मैंने आपको कहा कि जो भी डिवाइस हॉटस्पॉट ले रहा है उसको भी आप चेक ज़रूर करें, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.